Hello friends, welcome back to my YouTube channel S R Sachin S R. आज काफ़ी इंटरेस्टिंग टॉपिक लेकर के आऊँ मैं आप लोगों के साथ, और आज की इस टॉपिक में बहुत ही ज़्यादा यूनिक, और अगर आप इलेक्ट्रिक स्कूटर बनाना चाहते हैं या फिर अगर आपने परचेज़ की है और ये प्रॉब्लम आ गई है तो आप तुरंत सॉर्ट आउट कर सकते हैं। जी हाँ फ्रेंड्स, कोई भी बिना प्रॉब्लम क्रिएट हुए। तो मैं आपको बता दूं, बहुत सारे इलेक्ट्रिक स्कूटर में ये प्रॉब्लम आती है कि गियर चली जाती है। जी हाँ फ्रेंड्स, गियर चली जाती है। उसके दो कारण होते हैं, एक तो या तो कंट्रोलर ख़राब होगा या तो मोटर ख़राब। आपका कंट्रोलर ओके है, एकदम परफेक्ट कंडीशन में है, कोई दिक्कत नहीं हुई है कंट्रोलर में। इसका मतलब है गियर जो चली गई है वो है मोटर की तरफ से फॉल्ट है। मोटर का जो हॉल इफेक्ट सेंसर होता है वो ख़राब हो गया है। तो चलिए मैं आपको दिखाता हूँ इसी तरीके की वीडियो जो कि मेरे पास आई है, एक मोटर जिसमें प्रॉब्लम हो रही है। जैसे ही हम लोग कनेक्शन करते हैं तुरंत उसका जो गियर है वो ख़त्म हो जाता है। जी हाँ फ्रेंड्स, तो उसमें हम लोग क्या करेंगे चलिए देखते हैं। और मेरे चैनल को अभी तक का सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिए, जो बगल में बेल आइकन दिखाई पड़ रहा है उसको प्रेस कर लीजिए ताकि आने वाली लेटेस्ट अपडेट सबसे पहले आपके पास पहुंचे। तो जैसा कि आप देख पा रहे होंगे, यहाँ पर एक मेरे पास इलेक्ट्रिक स्कूटर खड़ी हुई है और इसमें क्या प्रॉब्लम आई है जो कि मैंने अभी आपको समझाया कि यहाँ पे गियर चली जाती है। तो यहाँ पर जो ये मोटर है ये भी एकदम फ्री व्हील है, जो कि आप देख पा रहे होंगे एकदम फ्री व्हील है। ये देखिए, रोटेट कराने पे आराम से रोटेट हो रही है, कोई दिक्कत नहीं आ रही है। अब मैं आपको बताना चाहता हूँ, यहाँ पे जैसे ही मैंने ऑन किया तो देख पा रहे होंगे आप सब कुछ आ रहा है, बस गियर ही नहीं आ रही। और गियर आने से अगर नहीं आएगी आपकी तो ये देखिए accelerator भी काम नहीं करेगा। जी हाँ फ्रेंड्स, accelerator भी काम नहीं कर रहा है। अब मैं आपको बताता हूँ कि इसमें प्रॉब्लम क्या आई है। और ये कंट्रोलर बिल्कुल ओके है। जी हाँ फ्रेंड्स, कंट्रोलर ओके है। और ये जो गाड़ी है इसकी मोटर यहाँ पे बंधी हुई है, ये देखिए, ये एकदम ओके कंडीशन में था, कंट्रोलर ओके है, चल रहा है। अभी देखिए कैसे गियर आती है। जैसे ही आप ये जो पाँच पिन का कपलर होता है, जो मोटर का पाँच पिन का कपलर होता है, अगर हम लोग इसको निकालते हैं, ठीक है फ्रेंड्स, उसके बाद क्या करना होगा, यहाँ पे देखिए मोटर सेंसर आ गया और गियर भी आ गई। जी हाँ फ्रेंड्स, देखिए आप, मोटर सेंसर आ गया और गियर भी आ गई। तो इसका मतलब है कंट्रोलर में नहीं दिक्कत हो करके मोटर में प्रॉब्लम है। मोटर में ऐसी क्या प्रॉब्लम आ गई जो कंट्रोलर के गियर को गायब कर दिया? ऐसी प्रॉब्लम मैं फिर से आपको दिखा दूं एक बार। ये देखिए, जैसे ही मैंने प्लग इन किया, ठीक है, उसके बाद हम लोग बंद करके ऑन करते हैं, गाड़ी रीसेट होती है। ये देखिए गियर चली गई, पार्किंग सिस्टम चला गया, सब कुछ चला गया। इसका मतलब है कि आपके मोटर में दिक्कत है, जो कि आपको एक प्लग से ही पता चल जाएगा, एक प्लग से पता चल जाएगा कि मोटर में दिक्कत है। ये देखिए, जैसे ही आप इसको निकालते हैं तो यहाँ पे आपकी मोटर सिग्नल आ जाता है और गियर भी आ जाती है, तो मोटर हम लोगों की दिक्कत में है। तो मोटर को खोलेंगे और मोटर को सही करेंगे, जल्दी से ओके करेंगे, एकदम वेल मेंटेन करके आपको फिर से दिखाते हैं। आपको मैं मॉडल नंबर दिखा दूं, यहाँ पे मोटर का जो मॉडल नंबर है वो देख लीजिए, डबल वन नहीं sorry double zero one double zero one, ये है मॉडल नंबर। और सभी मोटर का मॉडल नंबर चेंज होता है, तो जैसा कि अभी जब मैं ओके करूंगा इसको, फिर से आपको मॉडल नंबर एक बार चेक करा दूंगा। तो सबसे पहले हम लोग मोटर को खोलेंगे, मोटर को खोलने के बाद मिलते हैं आपके साथ। तो जैसा कि आप देख पाएंगे रोटर को मैंने बाहर निकाल लिया है और यहाँ पे जब मैंने देखा कि जो हॉल इफेक्ट सेंसर है वो एकदम ओके नज़र आ रहा था, मतलब से कि बिल्कुल भी डैमेज नहीं था। इसको एक टेस्ट करने का तरीका भी होता है, मैं वो आपको अगली वीडियो में बता दूंगा। यहाँ पर जो प्रॉब्लम हुई है वो देखिए ये हुई है कि ये जो ब्लू वाला वायर है ये टूट गया है और ये डैमेज हो गया है। जी हाँ फ्रेंड्स, ये देखिए ये टूट गया है और ये डैमेज हो गया है। यहाँ पर जो सेंसर लगा है वो एकदम ओके है, तो हमको कुछ करना नहीं है, केवल इसको ओपन करना है। ओपन करने के बाद क्या करेंगे, यहाँ पे हम लोगों को सोल्डिंग कर देना है, फिर से मोटर को बांध देना है। ठीक है फ्रेंड्स, कुछ करने की ज़रूरत नहीं है, आपकी मोटर आपके घर में ही रिपेयर हो जाएगी, ऐसी कंडीशन हो नहीं होती है तो। और अगर आपका सेंसर ख़राब है तो सेंसर आप चेंज कर सकते हैं, मार्केट में आराम से आपको उपलब्ध मिल जाता है, जो इलेक्ट्रिक स्कूटर की शॉप है वहाँ से भी मिल जाएगा, आप परचेज कर पाएंगे। यहाँ पर हम लोगों को बस ये सोल्डिंग कर देना है। देखिए जैसे ये डैमेज था, मतलब निकला हुआ था, तो इसमें हम लोगों को सोल्डिंग कर देना है। हो सकता है झटका लगने की वजह से या फिर कुछ और अन्य कारण की वजह से ये निकल गया हो, कोई प्रॉब्लम नहीं है, ये ये एक बहुत बड़ी प्रॉब्लम नहीं है, इसको आप आराम से घर में सॉर्ट आउट कर सकते हैं। इसको पहले हम लोग लगा करके देखते हैं, उसके बाद जो है यहाँ पर मैं आपको बता दूं कि अभी हम लोग चेक करेंगे कि ये हॉल इफेक्ट सेंसर ओके हो गया है कि नहीं। तो चलिए इसको सोल्डिंग कर लेते हैं। तो आप देख पा रहे होंगे सेंसर मैंने बदल दिया है और सेंसर बदलने के बाद ही जो है जो भी प्रॉब्लम थी दिखाया था मैंने आपको, सेंसर के तार टूटे थे। और यहाँ पे मॉडल देख लीजिए, और ये मैंने कंट्रोलर लगाया और यहाँ पे अब देखिए पूरा एकदम थ्री गियर स्टेप आ रहा है और ना ही कोई मोटर सेंसर आ रहा है। तो हम लोग इसको चला के देखते हैं, चलाइए, ये देखिए ओके कंडीशन में है। पहले क्या हो रहा था कि जैसे ही हम लोग मोटर को लगाते थे तो तुरंत गियर चली जा रही थी, ये सिस्टम हो रहा था। तो अभी तक का मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिए, जो बगल में बेल आइकन दिखाई पड़ रहा है उसको प्रेस कर लीजिए ताकि आने वाली लेटेस्ट अपडेट सबसे पहले आपके पास पहुंचे।